शिक्षार्थियों, मुर्गी पालन दो उद्देश्यों के लिए किया जाता है। पहला है मांस उत्पादन और दूसरा है अंडा उत्पादन। दोनों ही उत्पादन में एक दिन के चूजे हैचरी से लेकर मुर्गी फार्म पर रखे जाते हैं और आठ सप्ताह तक जो उनका प्रबंधन होता है वो चूजों के हिसाब से प्रबंधन होता है। उसके बाद में नौ सप्ताह से लेकर बीस सप्ताह तक का जो प्रबंधन होता है वो बढ़ते हुए पक्षियों के लिए किया जाता है। तो आज हम जो बढ़ते हुए पक्षी हैं, जिनकी उम्र 9 से 20 सप्ताह के बीच में होती है, उनको अंग्रेजी में ग्रोवर भी कहते हैं। तो आज हम उसके प्रबंधन के बारे में बात करेंगे। जो ग्रोवर की अवस्था है, इसमें जो मांस वाले पक्षी हैं वो लगभग आठ सप्ताह के उम्र पर बाज़ार के अंदर बेच दिए जाते हैं। परंतु अगर जब अंडा उत्पादन लेना होता है तब इनको ग्रोवर का प्रबंधन उसमें आवश्यक होता है। और इसमें जो भी प्रबंधन हम चूजों के लिए एक दिन से लेके आठ सप्ताह तक करते हैं, उसमें कुछ परिवर्तन किया जाता है, क्योंकि इस समय में उनकी जो उम्र है, जो उनका शरीर का भार बढ़ता है, तो उसमें कुछ उनकी आवश्यकताएँ बढ़ जाती हैं और उसी के अनुसार उनको भोजन, पानी तथा अन्य प्रबंधन जैसे डी बीकिंग है, उनकी चोंच छाटी जाती है और इसमें कुछ जो उनको आवास के अंदर लाइट दी जाती है, उसमें भी कुछ परिवर्तन किया जाता है। तो बात करेंगे, ये बढ़ते हुए पक्षी हैं, इनका धीरे धीरे वजन बढ़ता है और इस स्थिति में इनको वजन को कंट्रोल करने के लिए और अच्छी उनकी वृद्धि के लिए कुछ उसमें प्रबंधन नियमित रूप से करने पड़ते हैं। अब जैसे जो चूजे हैं, जब एक दिन से चार सप्ताह तक उनको जो जगह है वो लगभग आधा वर्ग फुट की जगह प्रति पक्षी जरूरत पड़ती है, परंतु इस उम्र में पक्षियों को 16 सप्ताह तक एक वर्ग मीटर स्थान की आवश्यकता होती है। मतलब उनको जो स्थान है वो ज़्यादा दिया जाता है ताकि वो आराम से मुर्गी घर के अंदर रह सकें। इसमें जहाँ ब्रूडिंग की जाती है, जहाँ चूजे पाले जाते हैं, उसके लिए तो केवल जो आवास का एक भाग जो है प्रयोग किया जाता है और उसी भाग को बढ़ा देते हैं और उसमें फिर पक्षियों को उसी क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से घूमने हेतु छोड़ दिया जाता है और संख्या के अनुसार से उनको स्थान प्रदान किया जाता है। इसी अवस्था में जो उनके लिए जो खाने के बर्तन हैं आ, उनका स्थान भी इसमें बढ़ा दिया जाता है क्योंकि जैसे जैसे पक्षी का आकार बढ़ता है उसी तरह से उनके आहार की जो आवश्यकता है वो भी बढ़ जाती है। तो इसमें जैसे फीडर दिखाया गया है तो फीडर भी उसी तरह से उनका जो संख्या है वो भी बढ़ाते हैं ताकि प्रत्येक जो है जो पक्षी है उसको पूरा दाना मिल जाए। तो इसमें लगभग जो है एक हज़ार अगर पक्षी हैं तो उनको लगभग 35 फीडर उसमें आवास के अंदर प्रदान किए जाते हैं। और जो पहले जो पक्षी थे उनके अपेक्षा जो ग्रोवर होते हैं उनको जो खाने का जो स्थान है वो चार सेंटीमीटर से बढ़ाकर छः सेंटीमीटर कर दिया जाता है। और ज़्यादातर जो है सर्कुलर फीडर इसमें इस्तेमाल किए जाते हैं और ये सर्कुलर फीडर जो आवास है उसकी छत से लटके हुए होते हैं और उनकी जो ऊंचाई है वो पक्षियों के जो शरीर है उसके लेवल तक रखते हैं ताकि जो है वो पक्षी आराम से इन फीडर से खाना जो है आसानी से खा सकें। उसी तरह से उनकी पानी की भी आवश्यकता बढ़ जाती है। तो प्रति पक्षी जो है उसको दो सेंटीमीटर ड्रंकर स्थान की उसमें आवश्यकता होती है और उसी तरह से उनके जो ड्रंकर हैं उनकी संख्या भी आवास के अंदर बढ़ा देते हैं। तो लगभग ये देखा गया है कि एक हज़ार पक्षियों के लिए पंद्रह जो ड्रंकर हैं वो उसमें प्रदान किए जाते हैं। और ये ड्रंकर कई प्रकार के होते हैं। मुख्यतः जो है जो बेल ड्रिंकर होता है वो इस्तेमाल किया जाता है। ये बेल ड्रिंकर जो आवास है उसकी छत से लटकाते हैं इसमें और पानी की लाइन से इसको जोड़ दिया जाता है और लाइन के द्वारा जो पानी है वो ड्रिंकर में आता है। नीचे जहाँ पर प्लेट होती है वहाँ पर पानी उपलब्ध रहता है और पक्षी वहाँ पर जाकर उसको पानी पीते हैं। जैसे जैसे पानी पक्षी पीते हैं तो ये ड्रिंकर से ऊपर से पानी स्वतः ही उसमें आता रहता है और पक्षियों को साफ़ सुथरा पानी उसको मिलता रहता है। उसी तरह से दूसरे प्रकार का ड्रिंकर भी इस चित्र में देखते हैं कि इसमें भी पानी भर कर रखते हैं इसमें और ये पानी भी ऑटोमेटिक रूप से प्लेट में मिलता है और पक्षी आसानी से इसमें से पानी पी लेते हैं।
कुछ पिंजरे वाले जो होते हैं उसमें या कुछ और जो आवास होता है उसमें पाइपलाइन बिछाते हैं और इसमें एक ड्रिंकर होते हैं, निप्पल ड्रिंकर। तो इसमें निप्पल से क्या होता है कि चूजे उसमें चोंच मारते हैं और चोंच मारते ही उसमें से पानी निकलता है और चूजे आसानी से पानी पी लेते हैं। इसमें जो है पानी की बर्बादी नहीं होती, पानी नीचे फर्श पर भी नहीं गिरता, केवल उतना ही पानी ड्रिंकर से निकलता जितना चूजे की को आवश्यकता होती है। जो बेल ड्रिंकर है उस तरह से सेट किया जाता है कि जो पक्षियों की पीठ की सतह तक उसको व्यवस्थित करते हैं ताकि पक्षी को पानी पीने के अंदर किसी भी तरह की दिक्कत ना हो। पानी और आहार के अतिरिक्त जो लाइट है उसमें भी कुछ परिवर्तन किया जाता रहा है। जो प्रकाश प्रबंधन है उसमें क्या है कि इसमें पर्याप्त लाइट की उसमें पक्षियों को ज़रूरत पड़ती है, लेकिन इसमें आर्टिफिशियल जो लाइट है उसको नहीं देते। जैसे रात में चूज़ों को लाइट दी जाती है, इस ग्रोवर के अंदर उनको केवल दिन का जो प्रकाश है वही पर्याप्त होता रहा है, लेकिन कुछ जो है सुबह शाम उनको एक एक दो दो घंटे उनको लाइट देते हैं, उसके बाद में रात को वो लाइट उसको बंद कर देते हैं। तो इसके अतिरिक्त एक और इसमें ग्रोवर के लिए प्रबंधन किया जाता है, वो है पक्षियों को नियंत्रित आहार देना, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है। पक्षियों की आदत ये होती है कि उनको अगर आप हरदम दाना प्रदान करते रहेंगे तो वो खाते रहते हैं, तो इस खाने से उनके जो शरीर है वो अनावश्यक रूप से बढ़ने का खतरा रहता है। और आगे चल के ये जो ग्रोवर हैं इनको जैसे बताया कि ये अंडा उत्पादन के लिए रखे जाते हैं, तो अंडा उत्पादन में भी उसमें कमी हो जाती है। तो जितना पक्षी खाना चाहते हैं उससे कम ही आहार उनको दिया जाता है। तो इस प्रक्रिया को आहार रोकना या नियंत्रित आहार खिलाई कहते हैं। अब इसके अंदर किस तरह से हम लोग इसको रोक सकते हैं, तो इसमें देखा गया है कि जितना पक्षी खाता है उसका लगभग 92 से 93 परसेंट तक ही उसका कैलकुलेशन करके, गणना करके 9 सप्ताह से लेके यौन परिपक्वता तक ग्रोवर को ये दाना दिया जाता है। और अगर मान लो इसका दूसरा तरीका भी अपनाया जाता है कि उनको एक दिन के लिए दाना नहीं देते हैं, अगले दिन दाना देते हैं, तो उस तरह से भी दाने पर नियंत्रण किया जाता है। कुछ आहार के अंदर उसमें कुछ तत्व होते हैं उनको भी कम करते हैं, जैसे जो रेशे की मात्रा जो है उसमें बढ़ा देते हैं। जब रेशा के द्वारा जो आहार है वो बढ़, जब पक्षी खाता है तो उसका पेट कम आहार के अंदर ही पेट भर जाता है, उसकी भूख जो है कम हो जाती है और पक्षी दाना कम खाता है। उसी तरह से प्रोटीन की मात्रा भी कम कर देते हैं, जैसे मूंगफली की खल है या या सोयाबीन की खल है, उस तरह का जी जो प्रोटीन वाले तत्व होते हैं उनको कम कर देते हैं। तो उससे भी प्रोटीन जो है शरीर में वृद्धि के लिए जिम्मेदार होती है। तो अगर प्रोटीन अगर हम घटा देंगे तो उसकी पक्षी की जो वृद्धि दर है वो भी कम होगी और जो उसकी यौन अवस्था है वो फिर देर से आएगी, जो उसके लिए ज़रूरी है। उसी तरह से एक लाइसिन होता है, इससे भी पक्षी की वृद्धि होती है तो उसको भी हम कम कर देते हैं तो उससे भी वृद्धि पक्षी की रुक जाती है। और ऊर्जा की मात्रा को भी कम कर देते हैं तो ऊर्जा तकरीबन जैसे मक्का है या जो अनाज है उनको देते हैं तो वो भी कुछ कम कर देते हैं। तो इससे भी जो है, जो पक्षी है उसकी जो बढ़वार है वो थोड़ा सा रुक जाती है। और ये जो प्रक्रिया अपनाई जाती है वो अंडे देने वाली पुलेट्स के ऊपर ही आ, किया जाता है। अब अगली जो इसमें प्रबंधन होता है उसको कहते हैं चोंच छाटना या डीबिकिंग। ये एक प्रक्रिया ज़रूर की जाती है क्योंकि इसमें क्या करते हैं कि इसमें जो ऊपर की चोंच है उसको ज़्यादा काटते हैं और नीचे की जो चोंच है वो थोड़ी काटी जाती है। और इसीलिए इसको डीपिकिंग की जगह अगर चोंच छाटना अगर कहें तो वो ज़्यादा अच्छा नामकरण होता है। और ये तकरीबन छः सप्ताह के पश्चात जो है ग्रोवर आवास में ही काटी जाती है। अब ये इसको क्यों काटते हैं, इसका मुख्य जो कारण है वो ये है कि जो पक्षियों की चोंच है बहुत नुकीली होती है और वो चूँकि पक्षी काफ़ी समूह में रहते हैं वहाँ पर, तो वो आपस में लड़ाई जब होती है उनमें तो वो एक दूसरे को चोट पहुंचाते हैं चोंच से, उससे खून निकलने लगता है और वो कई मांस भक्षण आदि की भी उनमें आदत पड़ जाती है। तो ये जो चोंच है इसमें कुछ और उनमें बुरी आदत होती है, जैसे कैनाबलिज्म होते हैं। उसका मतलब ये होता है कि जो कुछ पक्षी जो है दूसरे पक्षियों के पंखों को नोचते हैं, उसकी गुदा को नोचते हैं और जब भी उसमें खून निकलता है तो अन्य पक्षी भी उसकी तरफ आकर्षित होते हैं और एक तरह से हमारे मुर्गी पालक को उसमें बहुत ही नुकसान उठाना पड़ता है। और एक पक्षी की ये आदत होती है कि जब भी वो आहार खाता है तो वो उसको कुरेदता है, बहुत तेज़ी तेज़ी से कुरेदता है, वो उसमें से ढूंढता है कि कोई दाना मिल जाए, कोई अपने जो उसकी पसंद का दाना है उसको ढूँढने के लिए उसको कुरेदता है। तो चोंच के द्वारा इसकी जो आहार है उसकी भी बर्बादी बहुत ज़्यादा होती है। तो उसको बर्बादी रोकने के लिए भी ये चोंच का छांटना जो है ज़रूरी होता है। अब बात करते हैं कि किस तरह से ये क्या सावधानी उसमें अपनानी चाहिए। चोंच जब भी छांटते हैं तो उस समय भी कुछ सावधानियाँ बरतनी पड़ती हैं और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि जो ऊपर की चोंच है वो केवल छः से सात मिलीमीटर नथुने तक छांटी जाती है, जबकि जो निचली चोंच है वो बहुत केवल थोड़ी सी काटते हैं और उसकी केवल टिप तक ही इसको छांटना चाहिए। लेकिन ये बात ध्यान में रखें कि जब भी चोंच छांटने की प्लानिंग हो, जब भी उसका निश्चित करें दिन, तो उससे दो तीन दिन पहले सभी जो पक्षी हैं उनके पानी में विटामिन के देना चाहिए और ये विटामिन के खून को बहने से रोकता है। ये बहुत ही आवश्यक जो विटामिन है इसको पानी में दिया जाता है, उससे खून के थक्के बन जाते हैं और खून बहना उसमें बंद हो जाता है। और ये जो डीबीकिंग की जाती है ये एक यंत्र द्वारा है, बिजली द्वारा ये यंत्र चालित होता है और इसमें जब भी इसे जब प्लग लगाते हैं तो ये आगे का हिस्सा गर्म हो जाता है, काफ़ी रेड हो जाता है और पक्षी को बहुत आसानी से सावधानी से पकड़कर और ऊपर की और नीचे की चोंच छाटी जाती है। अब अगले अगर हम बात करें ग्रोवर के प्रबंधन में, तो चूँकि हमारे ये पक्षी समूह में रहते हैं और फर्श पर भी रहते हैं, कुछ केजेस में भी रहते हैं। केज में रहने से इनके पेट में कीड़े पड़ने की संभावना काफ़ी कम होती है, परंतु जो भी जो गहरी बिछावन वाले वो है विधि है, उसमें पक्षी जो फर्श से कई तरह के इनके पेट में कीड़े पड़ जाते हैं, आंतों में पड़ जाते हैं, तो इसको वो कीड़े इनको काफ़ी कमज़ोर करने लगते हैं। तो इनको छुटकारा पाने के लिए कई तरह की दवाइयाँ हैं, जैसे फेनबेंडाजोल है, मेबेंडाजोल है, पिपराजीन है आदि द्वारा इनको निकाल देते हैं। तो जब भी इनकी बीट देखते हैं तो उसमें मरे हुए कीड़े या कई बार जीवित जो है ये कीड़े दिखाई पड़ते हैं, तो निश्चित हो जाता है कि ये दवाइयाँ कामयाबी रूप से उनके पेट के कीड़े उन्होंने निकाल दिए हैं। ये ज़्यादातर दवाइयाँ जो है स्वादिष्ट नहीं होती, पक्षी इनको पीना मतलब पसंद नहीं करते, तो उसके तरकीब ये की जाती है कि पक्षी को अगर जब दवाई देनी हो तो उनका पानी पीना जो है रोक देते हैं। जो ड्रिंकर होते हैं उनको ऊंचा उठा देते हैं ताकि पक्षी पानी पीने तक जो है उनका चोंच नहीं पहुंच सके। और इसमें जब भी वो कृमिनाशन कर देते हैं, जब भी उनको तो नीचे कर के दवाई देने के बाद में जो ड्रिंकर हैं उनको फिर नीचे कर दिया जाता है ताकि पक्षी दोबारा जो है पानी पी सके। अब अगली जो बात है इसमें जो प्रबंधन होता है वो जो कुक्कुट भवन है उसकी सफाई है, उसका जीवाणु नाशन के बारे में बहुत ही आवश्यक कदम उसमें उठाए जाते हैं, अन्यथा बहुत तरह की इसमें बीमारियां आने की संभावना हो जाती है। तो ये जो है जो कुक्कुट भवन के अंदर जो भी बिछावन होती है, डीप लीटर जो भी होता है उसको बाहर निकाल देते हैं और जो भी निकला हुआ जो बिछावन है वो मुर्गी आवास से कम से कम 100 मीटर दूर जाकर गहरे गड्ढे के अंदर उसको डाला जाता है। आवास की जो पूरी फर्श है, बिजली के होल्डर हैं, पंखे के ब्लेड हैं, इनको अच्छी तरह साफ़ करें। बल्बों को भी उतार कर अच्छी तरह साफ़ करना चाहिए। सभी जो ड्रिंकर हैं, चाहे वो फिक्स वाले हों या वो पोर्टेबल हों, उनको ड्रिंकर को, फीडर को और जितने भी उसमें उपकरण होते हैं उनको अच्छी तरह से झाड़ें, उनको अच्छी तरह से सफाई करें। अन्य ब्रूडर गार्ड हैं, हाथ वाले फीडर हैं, उनको बाहर निकाल कर धोना चाहिए और उनको जीवाणु रहित भी कर लें जो है। ये ब्लो लैंप दिखाया गया है। जब भी आवास का एक तरह से उसको डिसइनफेक्ट करते हैं तो जो कॉर्नर होते हैं, किनारे होते हैं, उसमें इसमें आग के द्वारा आ, उनको भी जीवाणु रहित किया जाता है ताकि किसी भी तरह का बैक्टीरिया, वायरस या परजीवी भवन के अंदर ना हो और वो पक्षियों को नुकसान ना पहुंच पाए। जो फर्श है, दीवार है, छत आदि में जो सामान्यतः फिनॉल का इस्तेमाल किया जाता है और इसके साथ साथ ब्लीचिंग पाउडर को भी पानी, फुटपाथ एवं भवन में इस्तेमाल करते हैं। तो सबसे प्रमुख जो है इसमें जो फॉर्मल्डिहाइड होता है इसका फ्यूमिगेशन किया जाता है। तो ये फॉर्मल्डिहाइड गैस है, इससे हर तरह का जो कीटाणु हैं, चाहे वो जीवाणु हो, विषाणु हो, कोई भी हो, इसके द्वारा वो बिल्कुल ख़त्म हो जाता है। तो फॉर्मल्डिहाइड गैस कुक्कुट आवासों, उपकरणों और अन्य सामग्रियों नियमित रूप से प्रयोग होने वाला एक जीवाणु नाशक है। तो इसमें जब भी उसको करते हैं, फॉर्मल्डिहाइड को के दो भाग और पोटेशियम परमैंगनेट के एक भाग का एक बर्तन में प्रयोग करते हैं। तो इसको डालने से बहुत तेज़ी से गैस निकलती है। तो जैसे ही गैस निकले, सारे मुर्गी घर के दरवाज़ों को बंद कर दिया जाता है और इस गैस का जो है पूरे जो अंदर का जो हिस्सा है उसमें गैस ये फैल जाती है और अपना असर करती है। उसके बाद में जब भी इसको कर देते हैं तो खिड़कियों पर भी पर्दे लगा देना चाहिए। मिट्टी के बर्तन में उसको समान दूरी पर इनका जो फॉर्मल्डिहाइड और पोटेशियम परमैंगनेट का घोल रखना चाहिए। तो एक किनारे से फॉर्मलिन को जल्दी से बर्तनों में उड़े लें और दरवाज़ों को बंद कर दें। तो ये फ्यूमिगेशन की जो प्रक्रिया है ये 20 से 30 मिनट तक ही करनी चाहिए। और अगर पक्षी अंदर हैं तो ये प्रक्रिया बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए, अन्यथा पक्षियों को इससे बहुत ज़्यादा हानि होने का खतरा रहता है। तो मुझे उम्मीद है कि जो ग्रोवर हैं, बढ़ते हुए पक्षी हैं, उनमें जो जितने भी उसमें चाहे वो उनके खाने से संबंधित हो, पानी से हो, या उनकी डीबीकिंग हो, डीवर्मिंग हो, ये सारी जो प्रक्रिया हैं इसके अंदर ग्रोवर के अंदर इसके प्रबंधन में की जाती हैं। आ, मुझे उम्मीद है ये जानकारी आपको काफ़ी लाभदायक लगी होगी। धन्यवाद।